हेलो एंड welcome दोस्तों, मैं हूँ राज और आप देख रहे हो aonetuition। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं political science की पहली chapter political parties in India, class nine seba board के लिए ये वीडियो। इस वीडियो में मैं आप लोगों को चैप्टर समझाऊंगा, क्वेश्चन आंसर्स दूंगा, नोट्स प्रोवाइड करवा दूंगा, एमसीक्यूज और फिल इन द ब्लैंक्स और जो वेरी शॉर्ट क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं सबके बारे में बताऊंगा। बस करना क्या है आप लोगों को वीडियो को एंड तक देखना है। कोई भी डाउट हो, कोई भी दिक्कत हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करना या फिर आप मुझे Instagram पे फॉलो करके पूछ सकते हो। सबका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा। तो चलिए देर ना करते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करेंगे, यानी कि समरी पढ़ेंगे। बहुत ही शॉर्ट और सिंपल तरीका से जो ना मैं ये चैप्टर आप लोगों को समझा दूंगा। सबसे पहले देखो, जो political parties इवॉल्व हुए in this world with the emergence of democracy, यानी कि डेमोक्रेसी के आने से political parties जो है ना इवॉल्व हुए इस वर्ल्ड में। तो यहाँ पे करंटली जो है political parties और डेमोक्रेसी दोनों ही एक दूसरे के इंटीग्रल पार्ट है, यानी कि political parties democracy के बिना अधूरा है और डेमोक्रेसी political parties के बिना अधूरा है। देखो दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। कॉमन पीपल जो है, कॉमन पीपल और एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफ कंट्री दोनों को यूनाइट करने का जो ना जिम्मेदारी किनके ऊपर है, ये पॉलिटिकल पार्टी और डेमोक्रेसी दोनों ही मिलके करते हैं। बहुत अलग-अलग टाइप के पॉलिटिकल पार्टीज हैं इस वर्ल्ड में, जैसे कि सिंगल पार्टी सिस्टम आपको मिल जाएगा चाइना में, यानी कि एक पार्टी वाले सिस्टम, बाई पार्टी सिस्टम यानी कि दो पार्टी वाली सिस्टम यूएसए में और इंग्लैंड में मिल जाएगा आपको, और मल्टी पार्टी सिस्टम यानी कि बहुत सारे पॉलिटिकल पार्टीज हो सकते हैं एक देश में, ये आपको इंडिया, बांग्लादेश और पाकिस्तान में मिल जाएगा। सबके कुछ ना कुछ फ़ायदे और कुछ ना कुछ नुकसान है, यानी कि मेरिट्स और डिमेरिट्स दोनों ही हैं सारे पॉलिटिकल पार्टीज सिस्टम के। लेकिन डेमोक्रेसी, डेमोक्रेटिक जो स्टेट है उसमें ये माना जाता है कि जो बाई पार्टी सिस्टम है वो सबसे ज़्यादा सूटेबल है, यहाँ तक कि मल्टी पार्टी सिस्टम से भी ज़्यादा सूटेबल माना जाता है, क्योंकि जहाँ पे मल्टी पार्टी सिस्टम होते हैं वहाँ पे ये माना जाता है कि वहाँ पे क्राइसिस और केओस जो है ना लगातार बना रहता है। लेकिन ये बात पूरी तरीके से सच भी नहीं है। जैसे कि आप देखोगे मल्टी पार्टी सिस्टम में इंडिया जैसे कंट्रीज बहुत अच्छी तरीके से फल रहे फूल रहे। वहीं अगर इसी बात को अगर पाकिस्तान के नज़रिए से देखा जाए तो पाकिस्तान में भी मल्टी पार्टी सिस्टम है, लेकिन वहाँ पे हमेशा क्राइसिस और केओस जो है मचा रहता है। तो मल्टी पार्टी सिस्टम के भी अपने ही एडवांटेजेस हैं, ठीक है। देखो सबसे पहला जो पॉलिटिकल पार्टी था इंडिया में वो था इंडियन नेशनल कांग्रेस, जिसको स्टेब्लिश किया गया था 1885 में। इसको इनिशिएट किसने किया था? एक रिटायर्ड ब्रिटिश ऑफिशियल जिनका नाम था ए ओ ह्यूम। तो क्योंकि ये पहला पॉलिटिकल पार्टी था कंट्री का, इसीलिए जो ना ये एक इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन बन गया जो कि होप और एस्पिरेशन थे लोगों के लिए, यानी कि लोगों के लिए ना एक आशा, एक उम्मीद का किरण ये बनकर उभरा प्री इंडिपेंडेंस यानी कि आज़ादी के पहले। उसके बाद तो बहुत सारे पॉलिटिकल पार्टीज आए, जैसे कि मुस्लिम लीग 1906 में, हिंदू महासभा 1916 में, स्वराज पार्टी 1922 में। उसके बाद जो इंडिया का जो फर्स्ट लेफ्ट पार्टी था, जिसे हम लोग कहते हैं कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, इसको फॉर्म किया गया था 1924 में।
और इसको कब फॉर्म किया गया था? एक जो है ना वर्ल्ड लेवल पे कम्युनिस्ट मूवमेंट स्टार्ट हुआ था, जिसको इनिशिएट किया था कार्ल मार्क्स ने। उसके बाद जो है ना आफ्टर इंडिपेंडेंस बहुत सारे नए पार्टीज आने लगे अपने अपने आइडियोलॉजीज और अपने अपने ऑब्जेक्टिव्स को लेके, ठीक है। तो ड्यूरिंग जो फर्स्ट इलेक्शन हुआ था हमारे यहाँ पे 1952 में, तो यहाँ पे मोर देन 50 political parties थे, लेकिन उनमें से 14 पार्टीज ही ऐसे थे जो कि नेशनल पार्टीज थे और बाकी सारे जो थे ना वो या तो स्टेट पार्टी हुआ करते थे या तो रीजनल पार्टी हुआ करते थे। उसके बाद जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ने लगे सब्सिक्वेंट डेकेड्स में बहुत सारे नए पॉलिटिकल पार्टीज इमर्ज हुए, जैसे कि Swatantrata party, Indian revolutionary party, फिर Jana Sangh, communist party of India Marxist, Lok Dal, फिर जाके भारतीय जनता पार्टी। तो इस तरीके के जो ना पार्टीज आते चले गए। एक जो सबसे हमारा इंपॉर्टेंट फीचर्स या फिर आप सिग्निफिकेंट फीचर्स कह लो इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम का, वो लास्ट डेकेड्स में ये देखा गया है, लास्ट टू डेकेड्स में ये देखा गया है कि जो इनके जो इम्पोर्टेंस है रीजनल पार्टीज़ के वो बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। जैसे कि फर्स्ट रीजनल पार्टी जो इंडिया में फॉर्म हुआ था वो था डीएमके, ठीक है। उसके बाद जो है ना बहुत सारे रीजनल पार्टीज जैसे कि एआईडीएमके तमिलनाडु में, अकाली दल पंजाब में, तेलुगु देशम आंध्र प्रदेश में, national conference Jammu and Kashmir में, असम जन परिषद असम में, शिवसेना महाराष्ट्र में, ये धीरे धीरे आके स्टेब्लिश्ड होने लगे। तो पहले एक पार्टी से स्टार्ट हुआ, यानी कि एक रीजनल पार्टी स्टार्ट हुआ और उसके बाद धीरे धीरे ये सब सारे पार्टीज आगे बढ़ते चले गए, यानी कि बनते चले गए। जो अपोजिशन पार्टीज है इन डेमोक्रेटिक सेटअप, उनको माना यह जाता है कि वो बहुत इंपॉर्टेंट और सिग्निफिकेंट रोल प्ले कर सकते हैं और प्ले करते भी हैं। एक अच्छे और स्ट्रांग ऑपोजिशन के बिना डेमोक्रेसी जो है ना अच्छे से परफॉर्म ही नहीं कर सकता है, क्योंकि अगर एक अच्छा डेमोक्रेटिक सिस्टम में अगर एक स्ट्रांग ऑपोजिशन ना हो तो जो है ना लोगों के जो इंटरेस्ट है उनको दबा दिया जाएगा रूलिंग गवर्नमेंट द्वारा, क्योंकि अच्छे पॉलिटिकल जो है ऑपोजिशन तो है ही नहीं। तो ये दिखाया गया कि जब when we analyse political system of India 1947 से लेके 1977 तक, तो हमें जो ना हार्डली कोई ऑपोजिशन दिखाई देता है। 1947 से लेकर 1977 के बीच में देखो माना यह जाता है कि आज़ादी जो है ना वो कांग्रेस या फिर कांग्रेस से रिलेटेड लोगों को नहीं दिला है, तो इसका जो ना विरासत यानी कि इसका एडवांटेज कांग्रेस पार्टी को हमेशा से मिलता चला गया। इसीलिए ये देखा गया है कि 1947 से लेकर 1977 के बीच में कोई स्ट्रांग एक ऑपोजिशन उभर कर आया ही नहीं, क्योंकि लोगों का भरोसा जो था ना वो कांग्रेस के ऊपर बहुत ज़्यादा था। तो उसके बाद ये देखा गया है कि यहाँ पे वन पार्टी सिस्टम यानी कि वन पार्टी रूल ही एब्सोल्युटली मेजोरिटी, यानी कि जब भी इलेक्शन होता तो कांग्रेस जो है ना यानी कि इंडियन जो नेशनल कांग्रेस था वो एक तरफा जीत हासिल करता चला गया। लेकिन जैसे ही लेट नाइनटीन सेवेंटीज आया तो वहाँ पे कुछ जो है अपोजिशन पार्टीज एक साथ आए, एक साथ मिल के जो है ना इन लोगों ने अलायंस बनाया और अलायंस बनाने के बाद जो है ना सिंगल पार्टी सिस्टम को चैलेंज करने लगे। और तब से ये माना गया कि चाहे वो स्टेट लेजिस्लेचर स्टेट हो, चाहे वो तुम्हारा सेंटर हो, तो वहाँ पे जो है ना इनको चैलेंज दिया जाने लगा, ठीक है। एक सबसे अगर इंपॉर्टेंट फीचर या फिर नोटेबल फीचर देखोगे इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम के आज के दौरान, तो देखोगे कि कोएलिशन गवर्नमेंट जो है ना बोथ चाहे सेंटर में हो चाहे स्टेट्स में हो, बहुत सारे स्टेट्स में हो, यहाँ पे कोएलिशन सिस्टम जो है ना वो धीरे धीरे अडॉप्ट हो गया है, यानी कि धीरे धीरे आ गया है। अब यहाँ पे हुआ ये किस लिए, तो मेनली ये हो सकता है ग्रोथ ऑफ बहुत सारे political parties आ गए, या तो इसलिए भी हो सकता है कि declining power of single party. और सिंगल पार्टी से मतलब आप लोग समझ रहे होंगे कि पहले के सिंगल पार्टी जो लार्जेस्ट सिंगल पार्टी था वो इंडियन नेशनल कांग्रेस ही था, यानी कि decline of Indian National Congress या फिर जो अपकमिंग बहुत सारे न्यू political parties थे उसके वजह से जो ना ये धीरे धीरे कोalition जो ना गवर्नमेंट वो बढ़ता जा रहा था हमारे देश में। तो यहाँ पे देखोगे 1947 से लेकर 1977 के बीच में जो कांग्रेस था यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस, इन लोगों ने कंटिन्यू किया वन पार्टी रूल, चाहे वो स्टेट में हो चाहे वो सेंटर में हो। लेकिन जब जनरल इलेक्शन हुआ समझ लो 1977 में, तो वहाँ पे एक अलायंस बनाया गया। किसके अंडर में? जनता पार्टी के अंडर में एक अलायंस बनाया गया और जनता पार्टी को कांग्रेस से ज़्यादा सीट्स मिले। और रिजल्ट में क्या हुआ? रिजल्ट में ये सबसे पहला कोalition गवर्नमेंट बना सेंटर में, जिसको हेड किया गया था मोरारजी देसाई द्वारा, यानी कि 1977 में। हालांकि ये जो अलायंस है वो बहुत दिन तक चल नहीं पाया क्योंकि इंटरनल फाइटिंग, इंटरनल वीकनेस के वजह से। फिर कुछ ही दिनों बाद एक दूसरा अलायंस बनाया गया, गवर्नमेंट फॉर्म किया गया 1979 में, ये under the leadership of Chaudhary Charan Singh. हालांकि ये गवर्नमेंट भी ज़्यादा दिन लास्टिंग नहीं कर पाया। और इसके बाद जो है ना, लेकिन एक ट्रेंड चल पड़ा कि देश में जो है ना कोalition गवर्नमेंट बनाए जा सकते हैं। और 1989 से लेके 2014 तक बहुत सारे सेवरल अलायंस गवर्नमेंट बने आगे चल के, यहाँ तक कि कांग्रेस को भी कई बार जो है ना अलायंस करके गवर्नमेंट चलाना पड़ा। तो अब यहाँ पे देखोगे, लेकिन उसके बाद एक टाइम ऐसा आया जो अलायंस गवर्नमेंट जो है ना was defeated by BJP led alliance, यानी कि कांग्रेस का जो अलायंस था है ना उसको हराया गया बीजेपी के अलायंस द्वारा। ये किसके लीडरशिप में हुआ? ये under the leadership of Narendra Modi. ये कौन सा साल में हुआ था? ये तो हुआ था हमारा 2014 में। और तब से लेके अभी तक, यानी कि अभी जो 2023 चल रहा है, अभी तक कांग्रेस को हराने के बाद जो बीजेपी ने आगे बढ़ा, उसके बाद अभी तक जो हमारा गवर्नमेंट, बीजेपी गवर्नमेंट वो चल ही रहा है, ठीक है। तो चैप्टर में आपने देखा होगा कि किस तरीके से political parties हमारे कंट्री में राइज होते हैं और किस तरीके से नए नए पार्टीज उभरते हैं, किस तरीके से कोalition फॉर्म होता है और अभी तक का पॉलिटिकल सिस्टम। तो आगे हम देखेंगे, देखो यहाँ पे जो है ना आप लोग कुछ कुछ बेसिक टर्म्स आप लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है कि political parties का मतलब क्या होता है। तो ऑर्गेनाइज ग्रुप होते हैं लोगों के, जहाँ पे सिमिलर पॉलिटिकल व्यूज होते हैं, कॉमन पॉलिटिकल आइडियोलॉजी या फिर कॉमन ऑब्जेक्टिव्स होते हैं जो एक साथ आते हैं, उन्हें को हम लोग political parties कहते हैं।
मोनार्की का मतलब क्या होता है? ये ओल्डेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है जहाँ पे एक राजा या फिर रानी जो है ना वो हेड ऑफ द स्टेट होता है। और डेमोक्रेसी के बारे में आप लोगों को पता ही होगा कि ये एक ऐसा सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट है जहाँ पे लोग जो है ना लीडर्स को वोट करते हैं, और यहाँ पे जो है गवर्नमेंट होता है वो होता है of the people, for the people and by the people. Single party, bi party, multi party के बारे में मैंने चैप्टर के समरी में ही आप लोगों को बता दिया था। उसके बाद यहाँ पे देखोगे तो और भी कुछ कुछ शॉर्ट टर्म्स है जो कि आपको जानना बहुत ज़रूरी है। कुछ कुछ political parties के बारे में अगर जानना चाहते हो तो यहाँ से आप लोग पढ़ सकते हो। इंडियन नेशनल कांग्रेस, ठीक है, इनका एग्जिस्टेंस कब आया, भारतीय जनता पार्टी इनका कब हुआ, कम्युनिस्ट पार्टी है ना जिसे 1924 में, सोशलिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया। तो सारे पार्टीज़ के बारे में ना यहाँ हमने दे रखा है। इस पीडीएफ में आप लोगों को मैं सब कुछ प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है, कि कौन सा पार्टी जो है ना यहाँ पे सबका फुल फॉर्म भी है आपको। जैसे कि यहाँ पे कई सारे पार्टी जैसे कि तृणमूल कांग्रेस, टीएमसी के नाम पे आप जानते होंगे, है ना, शिवसेना ये महाराष्ट्र में है, मिजो नेशनल फ्रंट ये मिजोरम में है, ठीक है, जनसंघ, फिर कम्युनिस्ट पार्टी, जनता पार्टी, लोक दल, तो ऐसे कई ये हज़ारों पार्टी है इंडिया में। तो चलिए अब देखते हैं जो है ना, ये देखोगे ये ईयर के साथ है, जैसे कौन से पार्टी या फिर कौन सा इलेक्शन जो है ना वो कब हुआ था, किस तरीके से, ये सब सारे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। एब्रीविएशन चाहिए तो एब्रीविएशन भी आप लोगों को मिल जाएगा यहाँ पे। ये पार्टीज का फुल फॉर्म है, जैसे कि आईएनसी का मतलब इंडियन नेशनल कांग्रेस, ठीक है। उसके बाद बीजेपी देखोगे ये भारतीय जनता पार्टी, एनडीए का मतलब होता है नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस। तो ये एनडीए जो है ना और यूपीए है, ये दो अलायंस है। एनडीए के अलायंस में बीजेपी और बीजेपी के साथ वाले जो पार्टीज है उनको कहा जाता है, और यूपीए का मतलब है तुम्हारा यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस। यहाँ पे कांग्रेस और कांग्रेस से रिलेटेड जो पार्टीज है वो सब सारे मिलके जो अलायंस बनाए उन अलायंस का नाम है। और इस चैप्टर में अलायंस का इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है। आम आदमी पार्टी, तेलुगु देशम, आम आदमी पार्टी हाल फिलहाल में ही नेशनल पार्टी बन गया है, ठीक है। तो ये सब सारे फुल फॉर्म्स है। उसके बाद टेक्सुअल क्वेश्चंस में अगर देखोगे तो यहाँ पे पूछा गया कि give the name of a country having one party rule. तो वन पार्टी रूल का एग्जाम्पल, बेस्ट एग्जाम्पल है हमारा चाइना। तो what is the party system that is found in United States of America. तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में बाई पार्टी सिस्टम है, वहाँ पे रिपब्लिकन और डेमोक्रेट्स दो पार्टी है, यही दो पार्टी में हमारे हमेशा जो है ना वो इलेक्शन होते हैं। Mention two characteristics of political parties, तो दो कैरेक्टरिस्टिक बताओ, तो इट हैज़ ऑर्गेनाइजेशन और दूसरा है it has certain clear cut ideally ideals and programme of actions. तो दोनों के मत जो है ना political parties के सारे सारे के मत जो है ना एक जैसे होते हैं, एक ही पार्टी के लोग। मेंशन, उसके बाद है mention a chief function of political parties. तो एक फंक्शन पूछा गया है तो एक पॉलिटिकल फंक्शन बता दो कोई भी, ठीक है। तो यहाँ पे दे रखा है हमने। Mention the name of regional party of Assam, तो regional party of Assam AGP यानी कि Asom Gana Parishad. What is the name of the chief regional party of Jharkhand, तो झारखंड का जो चीफ रीजनल पार्टी है उनका नाम क्या है, जो झारखंड मुक्ति मोर्चा। यूपीए का फुल फॉर्म क्या है, तो यूनाइटेड प्रोग्रेसिव, ये हमारा अलायंस है, ठीक है।
उसके बाद which is the first political party of India, तो सबसे पहला पॉलिटिकल पार्टी ऑफ इंडिया का नाम बताओ। तो हमने इस चैप्टर के स्टार्टिंग में ही पढ़ा है, समरी में पढ़ा है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस, ठीक है। Under whose leadership was the Indian Association formed, तो इंडियन एसोसिएशन किसके अंडर फॉर्म किया गया था, ठीक है। तो देखो आंसर्स हमने जो ना साथ में दे रखा है ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। Who was the first president of the Indian National Congress, तो सबसे पहला प्रेसिडेंट कौन था, ठीक है, तो चंद्र बनर्जी। उसके बाद है what is the chief characteristic of the Indian political system, तो इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम का चीफ कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है बता दो। तो ये हमारे कुछ जो ना कैरेक्टरिस्टिक्स है, आप इनमें से कुछ भी लिख सकते हो, चाहे दो तीन पॉइंट जो अच्छा लगे, जैसे कि active presence of regional parties, dominance of single party up to the late nineteen seventies, existence of numerous political party in India, ठीक है। उसके बाद है which party system is the particularly useful for a democratic state, तो कौन सा पॉलिटिकल सिस्टम जो है ना वो ज़्यादा यूजफुल है। तो देखो मैंने चैप्टर के स्टार्टिंग में ही बताया था कि बहुत सारे पॉलिटिकल पार्टीज है, वन पार्टी, सिंगल पार्टी जिसे हम लोग कहते हैं, बाई पार्टी, मल्टी पार्टी, सबके कुछ ना कुछ फ़ायदे और कुछ ना कुछ नुकसान है। लेकिन माना यह जाता है कि बाई पार्टी जो है वो ज़्यादा सूटेबल होते हैं मल्टी पार्टी और सिंगल पार्टी से, ठीक है। सिंगल पार्टी सिस्टम को तो हम लोग प्रॉपर डेमोक्रेटिक सिस्टम में पकड़ ही नहीं सकते, लेकिन जो हमारा बाई पार्टी है और मल्टी पार्टी है उसमें से बाई पार्टी को ज़्यादा सूटेबल माना जाता है, ठीक है, बुक के हिसाब से। तो चलो आगे देखते हैं। Mention four characteristics of political parties, तो चार कैरेक्टरिस्टिक्स बताने के लिए बोला गया यहाँ पे। तो it is a certain organisation, it agrees to abide by its own set of principles, क्योंकि सारे पॉलिटिकल पार्टीज के अपने अपने प्रिंसिपल्स होते हैं, अपने अपने आइडल्स होते हैं, and follows a definite planning, अपने प्लानिंग को फॉलो किया जाता है और प्रोग्राम और एक्शंस के ऊपर, ठीक है। उसके बाद अब अगर आप देखोगे तो यहाँ पे थर्ड नंबर पे है, it aspires to capture power through democratic ways, हमेशा डेमोक्रेटिक वेज से ही काम किया जाता है। It gives priority to issue related to national interest, हमेशा नेशनल इंटरेस्ट पे ही काम करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है give the name of five regional political parties, जिसमें आपका पांच कोई भी रीजनल पॉलिटिकल पार्टी बता दो तो जिसमें डीएम के तमिलनाडु से है, अकाली दल पंजाब से है, नेशनल कॉन्फ्रेंस जम्मू एंड कश्मीर से है, असम असम जन परिषद असम से है, शिवसेना महाराष्ट्र से है, है ना। उसके बाद है what is meant by the term alliance government, तो टर्म जो अलायंस गवर्नमेंट है उसका मतलब क्या है। तो अलायंस गवर्नमेंट का मतलब तो सिंपल सा, सिंपल सा है। देखो अलायंस गवर्नमेंट के बारे में पहले भी हम लोगों ने बात किया है, means the government formed by several like minded political parties, no single political party gets absolute majority, यानी कि जब एब्सोल्यूट मेजोरिटी किसी को नहीं मिलेगा, प्रॉपर मेजोरिटी आप लोगों को किसी को नहीं मिलेगा, उस समय जब एक दूसरे से मिल के जब कोई भी गवर्नमेंट फॉर्म किया जाता है, यानी कि ए, दो या फिर दो से ज़्यादा political parties आपस में एक साथ आके जब गवर्नमेंट फॉर्म करते हैं तो उसे हम लोग अलायंस गवर्नमेंट कहते हैं। तो ये तो हो गया हमारे शॉर्ट, शॉर्ट क्वेश्चंस। उसके बाद हमारे लॉन्ग क्वेश्चन जिसमें what is mean by alliance government, तो ये सब सारे क्वेश्चंस को मैं डिस्कस करते नहीं रहूँगा क्योंकि ये वीडियो क्या है वो बहुत लंबा हो जाएगा। बस आपको मैं आंसर्स दिखा दे रहा हूँ, बाकी ये पीडीएफ मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। Discuss merits, to merits to और या डो डीमेरिट्स के बारे में पूछा गया है। उसके बाद discuss the role of opposition in democracy, democracy में ऑपोजिशन का रोल क्या है। तो देखो एक स्ट्रांग ऑपोजिशन होना बहुत ज़रूरी है ताकि लोगों के इंटरेस्ट के बारे में मतलब कोई उठाने वाला, कोई आवाज़ उठाने वाला होना चाहिए, नहीं तो जो लोगों के इंटरेस्ट है, लोगों की आवाज़ है, उनको दबा दिया जाएगा एक एब्सोल्यूट जो गवर्नमेंट था उनके द्वारा। उसके बाद यहाँ पे पूछा गया discuss the main reason for the birth of regional parties. Regional parties का रीज़न क्या था जो वो उनका जन्म हुआ, जैसे बहुत सारे political parties के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया है। फिर write about the necessity of political parties in democratic state, ये भी हमने आपको समझा रखा है, तो उसके आंसर्स आप देख सकते हो। Mention the characteristics and the function of political parties. उसके बाद ये सब, तो ये सब सारे हमारे लॉन्ग क्वेश्चन है। उसके बाद एडिशनल क्वेश्चंस भी आप लोगों को मिल जाएगा, जैसे कि थ्री एशियन कंट्रीज जिनके पास क्या है मल्टी पार्टी सिस्टम है बताओ, तो इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश, ठीक है। उसके बाद the British I C S officer who took the initiative to found the Indian National Congress है ना, तो ए ओ ह्यूम था, उसी के बारे में चैप्टर के स्टार्टिंग में हमने बात किया है। Two democratic states where the opposition parties plays and significant role, तो वो है यूएसए और ग्रेट ब्रिटेन, यानी कि यहाँ पे दो बाई पार्टी सिस्टम के बारे में बात हो रहा है। तो ये कुछ शॉर्ट क्वेश्चंस है जो कि आप लोगों को देखने हैं। तो ये शॉर्ट क्वेश्चंस जैसे देख लोगे आप, उसके बाद यहाँ पे शॉर्ट क्वेश्चंस टाइप और भी कुछ आ जाएंगे। तो ये सब I hope कि आपको ये जो ना वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर इन्फॉर्मेटिव लगा है तो हमारे काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और आगे आपको किस टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए ये बताना मत भूलना, ठीक है। इस पीडीएफ में मैं आप लोगों को सब दे दूंगा, एमसीक्यूज नीचे एमसीक्यूज भी आप लोगों को मिल जाएगा, जैसे ये रहा आपका एमसीक्यू, बाई पार्टी सिस्टम कौन है, यूके वगैरह, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।